एयर इंडिया एक्सप्रेस के कर्मचारियों ने सात मई से जारी हड़ताल वापस ले लिया है। दरअसल दो सौ से ज्यादा क्रू मेंबर्स ने एक साथ सिक लीव अप्लाई किया और अपना मोबाइल फोन ऑफ कर लिया। इस वजह से एयरलाइन को एक सौ सत्तर से ज्यादा फ्लाइट्स कैंसिल करनी पड़ी थी। इसके बाद एयरलाइन ने पच्चीस कर्मचारियों को बर्खास्त किया और हड़ताल वापस न लेने पर सभी को नौकरी से निकालने की बात कही। चीफ लेबर कमिश्नर की अध्यक्षता में हुई मीटिंग में एयरलाइन और कर्मचारियों के बीच हड़ताल वापस लेने और बर्खास्त स्टाफ की बहाली पर सहमति बनी। पूरे मामले को लेकर स्टाफ का कहना है कि जनवरी दो हज़ार बाईस में टाटा ने एयरलाइन का टेक ओवर किया, जिसके बाद हालात बिगड़ गए। सैलरी का बड़ा हिस्सा पी एल आई में चला गया। सीनियर भेदभाव बरतते हैं, प्रमोशन पॉलिसी भी ठीक नहीं है। स्टाफ का कहना है कि एयरलाइन एक्स कनेक्ट और विस्तारा का एयर इंडिया में मर्जर एयर इंडिया के मूल कर्मचारियों के खिलाफ है।